आज जो कहानी में आपको बताने जा रहा हूँ सायत इससे मिलती जुलती कहानी आपने पहले से सुन रखी होगी पढ़ रखी हो या किसी टीवी या मूवी के सीन में देख रखी होगी लेकिन वह कहते हैं न दोस्तो कि ओल्ड इज गॉल्ड चिंता मत कीजिए मैंने इसे कोपी नहीं किया है हाँ थोड़ा सा इंस्पायर्ड जरूर हूँ बले यह कहानी पुरानी है लेकिन इसको मैं बिल्कुल नई अंदाज में आपको बताने जा रहा हूँ मा की ममता पर लिखी यह कहानी पुराने होते हुए भी जरूर आपके दिल में उतर जाएगी यह कहानी तीन सो साल पहले की है दोस्तो एक महिला को साधी के बारा साल हो गए थे लेकिन उसे संतान सुक नहीं मिला था बच्चे को पाने के लिए उस महिला ने न जाने क्या-क्या उपाई किये थे डोक्टरों के पास गई थी बाबा भक्तों के पास गई थी जिस ने जिस मंदिर जिस मस्जिद गुरुद्वारा या चर्च में जाने के लिए कहा उस जगे पर गई थी जिस भगवान का नाम लेने के लिए कहा उस भगवान का नाम लेया था और जितने उपाई या उपवास करने के लिए कहा सब किये कहते हैं ना दोस्तों कि अगर दिल से और तनमन धन से कोई चीत चाहो तो मिल ही जाती है दोस्तों इस महिला को भी उसकी तपस्या का वरदान उसके बेटे के रूप में मिल ही गया बारा सालों का सुक बारा सालों का दुख दर्द पीड़ा और अपने बेटे का चहरा देखते इस सुक खुशी और संतुष्टी में बदल गया लेकिन अभी सायद उसकी तपस्या बाकी थी सायद भगवान को अभी उसकी और परिक्ष्या लेने थी जब उसका बच्चा एक वर्सका हुआ तो एक दूसरी महिला ने उसका बच्चा चुरा लिया सोचिये उस मा की मनिस्तिती क्या होगी जिसने दुनिया में सबसे ज़्यादा जिस बच्चे के लिए अपनी जिंदिगी जी थी उससे उसका बच्चा ही छिन गया हो ऐसे लगा जैसे किसी ने उसका बच्चा नहीं उसके सरीर से उसकी आत्मा ही चुरा लिया हो उस दिन से उस मा का जैसे खाना पीना सोना सब छूट गया उसे ना भूक लगती ना प्यास ना नीद आती हार मान जाये वह मा कैसी अपने बच्चे को ढूणने में उसने जमीन आस्मान एक कर दी और आखिर कार उसने अपने बच्चे का पता लगा ही लिया वह पहुँच गई उस चोर महिला के पास अपने बच्चे को वापिस लेने के लिए जब बच्चे की माने उस चोर महिला से अपने बच्चे को वापिस पाना चाहा तो वह महिला ऐसा जताने लगी जैसे वह उसका खुद का बच्चा हो जब बच्चे की मा को लगा कि किसी भी तरह से इस बात बंती नजर नहीं आ रही है तब वह उस मुद्दे इस मुद्दे को राजा के पास ले कर गई राजा के दरबार में दोनों महिलाएं हाजिर की गई दोनों ही महिलाएं उस बच्चे पर अपना पूरा हक जताने लगी राजा और उसके सबी दर्बारी कौफी आश्चरे चकित और हेरान हो गए क्योंकि बच्चे की सची मा को पहचानने के लिए उन्होंने जितने भी सवाल बच्चे के बारे में दोनों ही महिलाओं से किये जो उसकी आदतों उसकी पसंद या उसके निसानों के बारे में थे दोनों ही महिला हैं उसका सही सही जवाब दे रही थी जब इस समस्या का समाधान निकलता नजर नहीं आया तो राजा ने अपने खास और सबसे समझदार मंत्री से इसका निराक करन किया करने के लिए कहा मंत्री ने बिना एक मिनट की देरी किये तुरंत राजा से कहा कि महराज मुझे लगता है कि यह दोनों ही इस बच्चे की माँ है इन दोनों का ही इस बच्चे पर बराबर का हक है अगर आपको न्याई ही करना है तो सबसे बहतर तरीका यही होगा कि आप बच्चे के दोर टुकड़े कर दीजी और एक एक टुकड़ा दोनों माओं को बाट दीजी मंत्री की एसी बात सुनकर राजा के साथ साथ सभी दरबार में हाजिर सभी लोग उनकी तरफ आश्चरिये से देखने लगे राजा ने सोचा कि मंत्री की एसी मुर्खता पूर्ण बातों के पीछी जरूर कोई रहस्य होगा वह बिना सोचे समझे ऐसी बात कभी नहीं कर सकते राजा ने तुरंत अपने सिपाईयों से कहा कि मंत्री की बात पर अमल किया जाए और इस से इस बच्चे के दो टुकड़े कर दिये जाए बच्चे की असली माने ये फैसला सुनते ही राजा के पेर पकड़ लिये और बोली महराज मुझे पर इतना जुल्म मत कीजिये आप चाहे तो बच्चे को उस महिला को दे दीजिये लेकिन उसके दो टुकड़े मत कर ये महराज और मार ये मत मेरा बच्चा मेरे पास नहीं रहा तो चलेगा इस दुनिया में तो रहेगा मंतरी जी ने राजा से कहा महराज इस बच्चे की असली मा यही है और जो वहाँ पर सांथ खड़ी है वह है चोड़ राजा ने तुरन उससे बच्चे को उसके असली मा को सोपने के लिए कहा उस चोर महिला को फासी की सजा सुनाई बच्चे की असली मा को उस दूसरी महिला पर जिसने उसका बच्चा चुराया था दया आगई क्योंकि उससे मिलने के बाद उसे यह पता चला था कि वह भी उसी परिष्टिती से गुजर रही थी जिससे वह बारा सालों से गुजरी थी इस महिला ने अपने बांजपंज के चलते अपनी गोद भरने के लिए उस बच्चे को चुराया था और चुराने के बाद भी वह उस बच्चे को अपने खुद के बेटे की तरह प्यार करती थी बच्चे की असली माने दर्बार में विंती कर उस महिला को माफ करने के लिए कहा I hope दोस्तों आपको ये कहानी जरूर पसंद आयोगी ये कहानी है कि हमें बताती है इसे हमें ये सिक्षा मिलती है दोस्तों कि कैसे एक मा अपनी ओलाद के लिए कुछ भी कर गुजरती है और ये है भी सच बात है कि एक मा का दर्द दूसरे मा से ज़्यादा कोई नहीं समझता I hope आपको ये कहानी जरूर पसंद आयोगी अगर पसंद आयोगी तो प्लीज लाइक कर देना चेनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो में नई कहानी के साथ जब तक के लिए बाए बाए सी यू